गाँव के बाहर एक खुला मैदान था। थोड़ी ही दूर पर एक jungle था। jungle इतना घना था कि कोई भी वहाँ जाने की हिम्मत नहीं करता। गाँव के लोग आपस में बातें करते रहते थे कि jungle में बहुत से जंगली जानवर हैं। वहाँ से दिन रात आवाज़ें आती रहती हैं। हर किसी के पास अपनी कहानी थी। कोई कहता कि जब मैं छोटा था तब एक औरत लकड़ी लेने के लिए jungle में गई और कभी वापस नहीं आई। दूसरा कहता, मेरी दादी हमें कहानी सुनाती थी कि एक बार हमारे गाँव से बहुत सारे जानवर गायब हो गए थे। ज़रूर वहाँ राक्षस है जो हमारे जानवरों को खा गया। कोई कहता, उस jungle के पास से गुजरते ही मनुष्य के हाथ पैर खराब हो जाते हैं और वह पागल हो जाता है। इस तरह हर किसी के पास अपनी अपनी कहानी थी। गाँव में रोज़ शाम को सब जमघट लगाकर ऐसे ही किस्से सुनाते। गाँव में एक पंद्रह सोलह साल के बच्चों की टोली थी। वह बचपन से ही इस तरह के किस्से सुनती थी। हर कोई jungle में जाने से डरता था, पर राम ही एक ऐसा लड़का था जो सबको कहता, हमारे बड़े हमें डराने के लिए कहानियाँ बनाते हैं। मैंने तो कभी कोई आवाज़ नहीं सुनी। हम सभी तो रोज़ उस मैदान में बैट बल्ला खेलने जाते हैं। उसकी बात सुनकर सभी बच्चे हामी भरने लगे, पर मन ही मन डर रहे थे। कुछ दिन बाद सभी दोस्त मिलकर मैदान में क्रिकेट खेलने गए और तभी उनकी गेंद jungle के अंदर चली गई। राम ने कहा, चलो सब मिलकर गेंद ले आए। पर सभी बच्चे डर रहे थे और कह रहे थे, नहीं, मैं तो नहीं जाऊंगा। फिर किसी तरह राम ने दो बच्चों को अपने साथ जाने के लिए मनाया। फिर वह तीनों jungle के अंदर गए। राम सबसे आगे था। jungle में बहुत अंधेरा था। तभी राम किसी चीज़ से टकराया और उसके मुंह से आह की आवाज़ निकली। तभी पीछे खड़े दोनों लड़के वहाँ से भाग खड़े हुए। अब राम jungle में अकेला था। उसने हिम्मत नहीं हारी और आगे की तरफ बढ़ता गया और मन ही मन सोच रहा था कि मैं बॉल लेकर आऊँगा और jungle का हाल भी पता करूँगा। कुछ ही दूर पहुँचा था, उसे एक बूढ़ा आदमी दिखाई दिया। वह लकड़ियाँ इकट्ठा कर रहा था। राम उसके पास गया और बोला, बाबा, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? क्या आपने यहाँ कोई गेंद देखी? बूढ़े आदमी ने कोई जवाब नहीं दिया। राम ने फिर से पूछा, बाबा, आप कौन हैं और यहाँ क्या कर रहे हैं? अब बूढ़ा आदमी बहुत क्रोधित हो गया। वह राम को डांटने लगा, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है? मैं यहाँ लकड़ियाँ इकट्ठा कर रहा हूँ। ज़्यादा सवाल नहीं पूछो और यहाँ आकर मेरी मदद करो।
राम मदद करने लगा। जब बहुत सी लकड़ियाँ इकट्ठा हो गई, तब बूढ़ा बोला, अब मेरी मदद करो और इन लकड़ियों को मेरे घर तक पहुंचाओ। राम बूढ़े आदमी को देखकर उत्सुक था और फिर बिना कुछ बोले बूढ़े व्यक्ति की मदद करने लगा। वह लकड़ी का गट्ठर लेकर चल पड़ा। अब राम चलते चलते थक चुका था। उसने पूछा, आपका घर कब आएगा? बूढ़ा बोला, तुम इतने बड़े लड़के हो, तुमसे थोड़ी सी भी मेहनत नहीं होती। चुपचाप लकड़ियाँ उठाकर चलो, हम पहुँचने ही वाले हैं। फिर आखिरकार वह एक झोपड़ी के पास पहुँचे। लकड़ियाँ रख राम ने बूढ़े आदमी से पानी मांगा। उसने फिर से उसे डांट दिया, तुम्हें क्या लगता है मेरे यहाँ नौकर चाकर हैं जो मुझे पानी ला कर देंगे? पानी लेने नदी पर जाना पड़ेगा। मैं लकड़ी इकट्ठा करते करते थक गया। राम समझ गया, पानी भी उसी को लाना है। वह झोपड़ी के अंदर गया, वहाँ एक मटका रखा था, उसे लेकर बाहर आया और बोला, बाबा नदी कहाँ है? बूढ़े व्यक्ति ने उसे रास्ता बताया और वह पानी लेने चल पड़ा। बहुत ढूंढा पर उसे नदी नहीं मिली। वह बहुत थक गया था और एक पेड़ के नीचे बैठ गया। उसका गला सूख रहा था। फिर हिम्मत कर आगे बढ़ा तो उसे नदी दिखाई दी। वहाँ पहुंचकर उसने सबसे पहले पानी पिया, मुंह हाथ धोए और मटके में पानी भर वापस आ गया। बोला, बाबा पानी पी लो। बाबा बहुत गुस्सा करने लगा, इतना समय लगता है पानी लाने में, तुम्हारे कारण मैं प्यासा ही मर जाता। पर यह सब सुनकर भी राम शांत था। अब राम के पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ें आने लगी। उसे बहुत तेज़ भूख लग रही थी। उसने बाबा से पूछा, बाबा मुझे भूख लग रही है, क्या कुछ खाने को है? बाबा फिर से क्रोधित होने लगे, तुमने खाना बनाया है जो होगा, अगर तुम्हें भूख लग रही है तो अंदर जाओ और तुम्हें जो भी मिले उससे कुछ पका कर खा लो, और हाँ मुझे भी खिला देना। यह बातें सुनकर राम झोपड़ी में गया। वहाँ उसे थोड़ा चावल और कुछ सब्जियाँ मिली। उसने उन सबको मिलाकर खिचड़ी बनाई और फिर बाबा को खिचड़ी खाने को दी। बाबा ने खिचड़ी खा ली। राम ने पूछा, खिचड़ी कैसी लगी आपको? तो बाबा बोले, ठीक ही थी, अब ज़्यादा बातें ना बनाओ और अंदर से चारपाई लेकर आओ, मुझे बहुत नींद आ रही है। राम अंदर गया और चारपाई ले आया। वृद्ध ने कहा, तुम अंदर जाकर सो जाओ। राम अंदर जाकर लेट गया और सोच में डूब गया कि मेरे माता पिता बहुत परेशान होंगे, वह समझ रहे होंगे कि मैं मर गया, पर जब मैं यहाँ से बाहर जाऊँगा और उन्हें बताऊँगा कि यहाँ कोई भूत प्रेत नहीं है, तब सभी बहुत खुश होंगे। मैंने अच्छा ही किया यहाँ आ गया। यह सोचते सोचते उसे कब नींद आ गई उसे पता ही नहीं चला। फिर अचानक एक तेज़ रोशनी ने उसकी नींद तोड़ दी। उसने देखा झोपड़ी की खिड़की से तेज़ रोशनी आ रही है। वह बाहर गया। बाहर का नज़ारा देख वह हैरान रह गया। आगे की कहानी मेरे अगले अंक में।